दोस्तो आईपिैल 2023 में रोज एक सी बढ़कर एक रोमानचक मुकाबले देखने को मिल रहा है। और ऐसा ही एक रोमान्चक मुकाबला आज मुंबई इंडियन और गुजराट टाइटन के बीच मुंबई के वानखेडे इस्टेडियम में खेला गया। दोस्तों इस मुकाबले में हार्दिक पांडिया ने तौच जीत कर पहले गेनबाजी करने का फैसला लिया। और पहले बल्लेबाजी करते हुए मुंबई इंडियन की सुरुआत बहत सांदार रही। दोस्तों मुंबई की जीत के बाद आज पॉइंट टेबल में बहुत बड़े बदलाव देखने को मिले है। आपको बता दे कि इस मुकाबले को जीतने के बाद मुंबई इंडियन को बहुत बड़ी खुसकबरी मिली है। दोस्तों पॉइंट टेबल में सबसे निशले पायदान की बात करें तो नमबर दस पर दिल्ली कैपिटल का नाम आता है। दिल्ली कैपिटल ने आईपियल 2023 में अब तक कुल 11 मुकाबले खेले हैं जिन में से 4 में जीत मिली है और 7 में हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तों आटवे नमबर पर पंजाब का नाम आता है। पंजाब को प्ले आफ में कौलिफाई करने के लिए बाकी बचे सभी मुकाबले जीतने होंगे और अपने नेटरंडेट को बहुत ही अच्छा करना होगा तभी पंजाब की टीम प्ले आफ में कौलिफाई कर पाएगी। दोस्तों साथवे नमबर पर कुलकता नाइट रैडर का नाम आता है। प्ले आफ में कौलिफाई करने के लिए अब बाकी बचे तीनों मुकाबले जीतना होगा और अपने नेटरंडेट को बहुत ज्यादा बहतर करना होगा तभी आरसीबी की टीम प्ले आफ में कौलिफाई कर पाएगी। दोस्तो नमबर पांच पर लखनाउ सुपर जॉइंट का नाम आता है। लखनाउ ने अब तक 11 मुकाबले खेले हैं जिनमें से 5 में जीत मिली है और 5 में हार का सामना करना पड़ा है। लखनाउ को प्ले आफ में पहुँचने के लिए 3 मुकाबले और जीतना होगा। दोस्तो नमबर 4 पर राइस्थान रॉयल का नाम आता है। राइस्थान रॉयल ने अब तक 12 मुकाबले खेले हैं जिनमें से 6 में जीत मिली है और 6 में हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तो आज का मुकाबला जीतने के बाद मुंबई इंडियन को बड़ी खुस खबरी मिली है। चिन्नाई सुपर किंग ने IPL 2023 में अब तक 12 मुकाबले खेले हैं जिनमें से 7 में जीत मिली है और 4 में हार का सामना करना पड़ा है। दोस्तो गुजरात की टीम तो प्लेयाफ में पहुंच गई लेकिन बागी की 3 टीम में कौन सी प्लेयाफ में पहुंचेंगी कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेश्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिलाल इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।